सर्दियाँ हो गई हैं शुरू और अपने शरीर को गरम-गरम रखने के लिए ना हमें अपनी डाइट को भी ना थोड़ा गरम वाला रखना पड़ेगा। मतलब हमें ऐसा खाना खाना पड़ेगा जो हमें गर्मी दे, हमारी जो बॉडी है उसको गर्म रखे। तो उसी में से एक आज मैं ना बहुत ही अच्छी सब्ज़ी बनाने वाली हूँ। ये है lal bhaji, जिसको हम लाल पालक भी बोलते हैं और बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है, बहुत गर्म होता है। अगर आप सर्दियों में इसको अपनी डाइट में शामिल करोगे ना तो सही में आप बीमारियों से तो दूर रहोगे ही और ठंड भी नहीं लगेगी। मतलब रजाई ना, आय हाय, मतलब रजाई को तो आप एक बार को साइड में हटा दोगे, कह दोगे आहा आज तो मैंने lal bhaji खाई है। तो welcome back to HealthyDietAaru. I hope आप सभी अच्छे होंगे और सारी रेसिपीज़ को एंजॉय कर रहे होंगे। आज मैं बनाने वाली हूँ lal bhaji, जिसको हम लाल पालक बोलते हैं। आ, मैं ना पहले इसको जानती नहीं थी, पहले मैं हरा हरा पालक ही जानती थी, लेकिन जब से फिर मैंने इसको बनाया और इसको खाया, वाओ, मतलब इसके ना जो गुण है ना वो अलग ही लेवल के हैं। और इसको बनाना ना बहुत आसान है। ये lal bhaji देखने में आपने जैसे स्क्रीन पर दिख रहा होगा इस तरह से होती है। इसके जो डंठल होते हैं वो भी लाल होते हैं। और इसको आप जब भी लेकर आए ना तो इसको ताज़ा ताज़ा ही बना लें, मतलब फ्रिज वगैरह में कोशिश करें कि ना ही रखें। और इसको अच्छे से साफ़ करने के बाद इसको बारीक बारीक काट लें, ठीक है। तो आज हम इसको बनाने वाले हैं कढ़ाई में और बहुत ही कम ऑयल में हम इसको बनाएंगे। तो मैंने डाल लिया है कढ़ाई के अंदर सरसों का तेल, बहुत थोड़ा सा डाला है। तो कोशिश आप यही किया करो कि जो भी आप चीज़ें बना रहे हो ना, मतलब दो चम्मच या एक डेढ़ चम्मच ऑयल में आप बना लो अपनी सब्जियों को, क्योंकि हर चीज़ ना बस एक क्वांटिटी में, मतलब बेसिक क्वांटिटी हो उसकी तो वो ज़रूरी है, ठीक है। तो एक दो चीज़ें जो मैं आपको बताना चाहूँगी लाल पालक के बारे में कि ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है, इसको अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करो। इसमें आयरन होता है, इसमें प्रोटीन होता है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। इसमें मैंने डाल दिया है थोड़ा सा मेथी दाना, मतलब मेथी दाना से ना टेस्ट अच्छा आता है, तो आप डालना ज़रूर, चार पांच दाने हो मेथी के तो वो डालना। उसके बाद जीरा और हींग वो हम डालेंगे ही। और इसमें मैंने डाल दिया है हरी मिर्च, लहसुन और अदरक, इसको मैंने अच्छे से कूच लिया था, उसके बाद मैंने उसका पेस्ट बना के और डाल दिया है। अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो सिंपली आप इसको अवॉइड कर सकते हैं। मैं इसको थोड़ा सा आज अलग तरीके से बना रही हूँ। और इसमें मैंने डाल दी है प्याज, जब मेरा वो भुन गया था, और प्याज को भी हम अच्छे से भूनेंगे। तो होता क्या है जनरली, वैसे तो भाजी वगैरह या जो भी पालक वगैरह होता था, मतलब मैं पहले ऐसा करती थी, मैं बिना प्याज वगैरह के बनाती थी, बट पता है आज मैंने इस बार जो मैंने मंगाए ना वो दो डंठल, अब तो डंठल बंच, डंठल बोल रही हूँ यार, बंचेस, बंचेस मंगाए मैंने। तो बंचेस मैंने दो मंगाए और वो इतनी जरा सी सब्जी हो जाती है ना, तो अब यह अगर आपको ज़्यादा लोगों को खिलानी है तो ऑब्वियसली बात है ना आपको बढ़ानी पड़ेगी सब्जी। तो मैंने इसमें डाल दिए आलू, तो ये बॉयल्ड आलू हैं, तो मैंने उनको बॉयल्ड आलू को मतलब थोड़ा बीच में से काट के पीसेस करके, मैंने मैश करके नहीं डाला, डाल दिया है। बट अगर आपके पास बॉयल्ड नहीं है, सिंपल आप कच्चे आलू भी डाल सकते हो। ये मेरे पास रखे हुए थे क्योंकि मैंने कुछ बनाया था तो उसके बाद ये बच गए थे। तो अगर आपके पास कच्चे आलू हैं तो वो छील कर और इस टाइम पर ना आप उसको अच्छे से भून लो, मतलब उस पर थोड़ा सा वो ब्राउन ब्राउन सी जो लेयर आती है ना वो आ जाए तो तब तक आप थोड़ा सा भून लो, आलू भी तब तक थोड़ा सॉफ्ट हो जाएगा। और उसके बाद मैंने इसमें डाल दिया है टमाटर।
तो ये दो टमाटर हैं छोटे छोटे, तो वो मैंने डाल दिए हैं। तो आप इसमें से कुछ चीज़ें अवॉइड भी कर सकते हो अगर सपोज़ आपको टमाटर नहीं पसंद है भाजी के अंदर या, बट ट्रस्ट मी ये इतनी अच्छी बनी थी ना, मतलब मैं तो ऑब्वियसली खा चुकी हूँ, बट ये बहुत ही टेस्टी बनी थी। इसमें मैंने थोड़ा सा डाल दिया रॉक सॉल्ट, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, बहुत थोड़ा सा गरम मसाला। तो इसमें से अगर आपको चीज़ स्किप करनी है तो आप सिंपली स्किप कर सकते हो। और अगर आपको लाइक भाजी में आलू तो ठीक लगते हैं, बट अगर जैसे बहुत सारे लोग होते हैं उनको नहीं टमाटर वगैरह नहीं जमता, तो आप उसको हटा सकते हो। ये है मेरी भाजी। तो मैंने इसको ना बहुत अच्छे से साफ़ करके तीन चार बार और उसको मैंने बारीक बारीक काट लिया था। काटने के बाद ना धोएं, क्योंकि मैंने बहुत सारे लोगों को देखा है कि काट लेते हैं पहले, उसके बाद धोते हैं, उससे उसके विटामिन्स वगैरह ना नष्ट हो जाते हैं। तो ऐसा मतलब ना करें, कोशिश करें कि आप पहले ना अच्छे से साफ़ कर लें, उसके बाद ही धोएं, ठीक है, क्योंकि उससे उसका नहीं तो फिर खाने खाने का एक तरह से फ़ायदा क्या यार। जैसे कहते हैं ना हम आ, जो फ्रूट्स वगैरह होते हैं उसको भी बोलते हैं कि बिना छीले उनको पील किए हुए खाने चाहिए, है ना। तो ऐसे ही सेम भाजी वगैरह के साथ होता है। बीच बीच में इसको आप ढककर चलाते रहें जिससे ये नीचे लगे ना। और ये हमारी हो गई है बन के तैयार। ट्रस्ट में इतनी हेल्दी होती है ना, एक तो ठंड से तो आपको दूर रखती ही है, इसमें विटामिन ए होता है, सी होता है, विटामिन के होता है, इसके अलावा इसमें आयरन बहुत ही मात्रा में होता है। अगर आप प्रेगनेंसी में इसको आप खा सकते हो, मतलब अगर आप कंसीव करने वाले हो तो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है उन लोगों के लिए। इसके अलावा ये जो इंसुलिन है ना उसको भी कंट्रोल में रखता है। तो और क्या क्या होता है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं यार, प्रोटीन होता है इसमें। तो आप इसको ना अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करो और ये बहुत ही अच्छा लगता है। मतलब मैंने पहले हरा पालक हरा पालक खाती थी, बट जब से मैंने इसको ट्राई किया ना, ट्रस्ट मी, मतलब मुझे इतना अच्छा लगने लगा। और आ, होता भी है कि अगर आप एक बार बनाओगे ना और ख़ुद से बनाओगे ना, मन से बनाओगे ना, तो सारी चीज़ें अच्छी लगेंगी। तो इसको आप अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करो। मैं मिलूँगी अपनी अगली रेसिपी में, ये भी बहुत आसान थी। आई होप आपको पसंद आई होगी। और हाँ, तब तक बाय बाय।